तो आज इस लेक्चर में हम एपीआईज क्रिएट करने जा रहे हैं जो कि बेसिकली ड्रॉप डाउन डिपेंडेंसीज के ऊपर होंगे, जिसमें आज हम यूज़ करने वाले हैं जो एपीआईज हमारी ड्रॉप डाउन डिपेंडेंसीज के ऊपर होने वाली हैं वो कंट्रीज, States एंड सिटीज़ के ऊपर होने वाली हैं। जैसा कि आप जानते हो ये दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होंगे, ठीक है। तो कंट्रीज, States एंड सिटी की हम एपीआईज क्रिएट करने जा रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं आपको डेटाबेस से अपने यहाँ पर दिखा देता हूँ डेटाबेस में क्या है। Basically cities, countries and states नाम के यहाँ पर आपको यहाँ पर कलेक्शन दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, जो कि आपको यहाँ पर ऑलरेडी दिखाई दे रहे हैं बने हुए, जो कि हमने अभी क्रिएट करके रखे हुए हैं मैंने ऑलरेडी, ठीक है। तो ऐसा कुछ होगा आपके पास, अगर नहीं है तो देखिए यहाँ पर ये देख पा रहे हो, यहाँ पर पूरे वर्ल्ड वाइड में जितनी भी कंट्रीज हैं वो यहाँ पर एग्जिस्ट करती हैं, जिसमें नेम आ रहा है उनका शॉर्ट नेम आ रहा है, ठीक है। लाइक अफगानिस्तान का ए एफ, अमेरिकन समोआ का, ठीक है, ए एस, ठीक है। अगर आपको ये जानना है कि आपको कैसे कंट्रीज कंट्रीज के बेस पर उनकी States एंड सिटीज को आपको कैसे स्टोर कराना है MongoDB डेटाबेस में यूजिंग api, तो आप कमेंट में बता सकते हो, उसके ऊपर मैं लेक्चर बना दूंगा अगर आपको जानना है तो। फिलहाल में आज का जो हमारा काम है बेसिकली इन तीनों का यूज करके country, city, states and cities का यूज करके हमें एपीआई क्रिएट करनी है, ठीक है। डिपेंडेंसीज हमें बनानी होंगी, ठीक है। यहाँ पर तो यहाँ पर यहाँ पर ये हमारा कंट्रीज हो गया, और यहाँ पर मैं जाऊँ तो यहाँ पर आपका States आ गया। तो चलो मैं सिटीज़ को ओपन कर लेता हूँ। States ये रहा मेरा यहाँ पर, ठीक है। तो States मेरा ये रहा और सिटीज़ मेरा ये रहा। हालांकि मैंने कुछ ही सिटीज़ इसमें डाली हैं, कुछ States मैंने इसमें डाले हैं, ठीक है। मैं डालना चाहता तो पूरा ऊपर डाल सकता था पूरा, पर मैंने नहीं डाले। पर मैंने जो चेकिंग पर्पस के लिए मैंने आपको यहाँ पर शो करा के रखे हुए हैं, मतलब स्टोर करा के रखे हुए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ से मैं अपना प्रोजेक्ट दिखा देता हूँ, जो कि मेरा प्रोजेक्ट ये रहा, ठीक है, जो कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पर सेटअप कर रखा है। यहाँ पर कंट्रोलर्स है, देखिए मैं यहाँ पर पहले बता देता हूँ एमवीसी पैटर्न को फॉलो करके चल रहा हूँ। अगर आपको एमवीसी पैटर्न के बारे में नहीं पता है तो आप आई बटन पर जा करके देख सकते हो, ठीक है। अभी यहाँ पर मैंने कुछ पैकेजेस जो है ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखे हैं। लाइक यहाँ पर मैं जाऊँ तो यहाँ पर मेरे को मोंगूज की नीड पड़ने वाली, क्योंकि मैंने डेटाबेस से कनेक्टिविटी करूंगा तो मेरा मोंगूज ऑलरेडी इंस्टॉल है, express मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, ठीक है। एक होता है बॉडी पार्सर जो कि मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, ठीक है। तो मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगा, और ये आपको कोड पता होगा, अगर आप मेरे एमवीसी पैटर्न्स को फॉलो करते आ रहे होंगे तो आपको ये कोड के बारे में जरूर पता होगा, जो कि ये आपको मेरी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब इंडेक्स डॉट जे एस के अंदर आपको इतना काम करना है, जो कि मेरा ऑलरेडी यहाँ पर सर्वर रन हो रहा है थ्री थाउजेंड पोर्ट पर, ठीक है। मैंने ऑलरेडी नोडमॉन इंडेक्स जो है करके छोड़ दिया है, ठीक है। तो इसके अंदर तो हम बाद में काम करेंगे, सबसे पहले हम राउटिंग क्रिएट कर लेते हैं। एक मैं न्यू फाइल बना लेता हूँ जिसका नेम मैं कुछ भी रख सकता हूँ। फिलहाल में मैं क्या रख लेता हूँ, डिपेंडेंसी राउट करके, ठीक है, डिपेंड डिपेंडेंसी।
राउट, ठीक है, डॉट जे एस कर लेता हूँ। अब इसमें मेरे को नीड पड़ने वाली है express वगैरह की, तो मैं यहीं से इसको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। और देखिए मैं पहले बता देता हूँ, आपने हमारे एमवीसी पैटर्न को फॉलो किया होगा तो आपको अंडरस्टैंड हो रहा होगा जो भी मैं करूँगा, ठीक है, नहीं तो आपको कुछ अंडरस्टैंड नहीं होगा। तो मैं यहाँ पर इसका नेम रख लेता हूँ लाइक डिपेंडेंट डिपेंडेंसी राउट, ठीक है। इसको मैं यहाँ से एक्सपोर्ट भी कर देता हूँ क्योंकि मेरे को इंडेक्स डॉट जे एस में से यूज़ भी करना होगा, तो module dot exports is equal to dependency route, ठीक है। अभी यहाँ पर मेरे को अपने राउट्स क्रिएट करने हैं, get countries, get states and get cities का, ठीक है। तो सबसे पहले तो मेरे को यहाँ पर बॉडी पार्सर की नीड पड़ने वाली है जो कि मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, और यहाँ पर मैं बॉडी पार्सर को जो है यूज़ कर लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक वेरिएबल बना लेते हैं लाइक बॉडी पार्सर करके, बॉडी पार्सर, ठीक है। अब यहाँ पर हम बॉडी पार्सर को जेसन करेंगे, ठीक है। लाइक सबसे पहले मैं डिपेंडेंसी राउट डॉट यूज़ करूँगा एंड देन यहाँ पर बॉडी पार्सर डॉट जेसन, ठीक है। सेम ये बेसिकली मैं डेटा गेट करने के लिए कर रहा हूँ, और फिर मैं यहाँ पर डॉट यू आर एल एनकोड करूँगा जिसके अंदर मैं एक्सटेंडेड ट्रू पास कर दूंगा, ठीक है, एक्सटेंडेड कॉलन ट्रू, ठीक है। तो ये कर दिया। अब यहाँ पर सबसे पहले हम एक api क्रिएट करने जा रहे हैं जो कि गेट कंट्रीज की होगी, जिसमें हम सारी की सारी कंट्रीज जो है अपने फ्रंट एंड साइड वालों को देंगे api के द्वारा, ठीक है। तो लाइक मैं यहाँ पर डिपेंडेंसी राउट का यूज करूंगा डॉट गेट, मैं गेट बना रहा हूँ, आप चाहे पोस्ट भी क्रिएट कर सकते हो। अभी यहाँ पर मैं जो रखूंगा वो मैंने रख लिया लाइक गेट कंट्रीज करके, ठीक है। इसमें क्या होगा, यहाँ पर एक मेथड कॉल होगा जो कि हमारे कंट्रोलर का कॉल होने वाला है। जैसा कि मैंने आपको बताया एमवीसी पैटर्न को मैं फॉलो करके चलूंगा। तो मैं यहाँ पर एक कंट्रोलर क्रिएट कर लेता हूँ, लाइक यहाँ पर मैंने एक न्यू फाइल क्रिएट की जिसमें मैंने नाम रख लिया इसका डिपेंडेंसी कंट्रोलर डॉट जे एस, ठीक है। अब इस कंट्रोलर के अंदर हमें वर्किंग करनी है, और मैं आपको एक बात बताना भूल गया स्टार्टिंग में ही कि मैंने यहाँ पर ऑलरेडी मॉडल्स जो है क्रिएट करके रखे हुए हैं, स्टेट, कंट्रीज एंड मैं दिखा देता हूँ मैंने क्या क्या किया हुआ है। सबसे पहले मैं Country मॉडल के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर मैंने रिक्वायर किया हुआ है मोंगूज को, जहाँ पर मैंने अपना स्कीमा क्रिएट किया हुआ है। यहाँ से मैं अपने Country कलेक्शन के अंदर जो मेरा Country कलेक्शन है डेटाबेस में, उसमें डेटा इंसर्ट भी डाला डाल सकता हूँ और मतलब क्रड ऑपरेशन मैं सारे परफॉर्म कर सकता हूँ यूजिंग दिस मॉड्यूल, ठीक है, सॉरी मॉडल, ठीक है। तो यहाँ पर ये Country मॉडल है आपका, जो कि आपका नेम एंड शॉर्ट नेम है, जो कि आपका सेम है इस इससे मिलता है, ठीक है। ये आपका कंट्रीज जो है यहाँ पर इससे मिलता है, नेम एंड शॉर्ट नेम है, और आपका सिटीज में है नेम, स्टेट नेम, और यहाँ पर name and short sorry country short name, ठीक है। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कुछ तो कॉमन होना चाहिए आपके Country, States एंड सिटीज़ के बीच में, ठीक है। Country की तो चलो कोई बात नहीं, यहाँ पर उसका शॉर्ट नेम आया, नेम आया, पर States को आप कैसे फाइंड आउट कर पाओगे कि कौन सा States उस Country से रिलेटेड है, तो वो Country शॉर्ट नेम है जो कि यूएस यहाँ पर देख पा रहे हो दे रखा है। ऐसी सेम एज मैंने यहाँ पर क्या किया हुआ है, सिटीज़ में अगर आप जाओगे तो स्टेट नेम दिया हुआ है और उनकी सिटीज़ हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी जो है States आपकी मल्टीपल हो सकती हैं, ठीक है, मतलब मैच कर सकती हैं, अलग अलग जगह डली होंगी क्योंकि एक स्टेट में आपके काफ़ी सिटीज़ होते हैं, ठीक है, और आपके एक Country में States होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये इस तरीके से मैंने कुछ कॉमन दिया हुआ है, कुछ कीज हैं जो कि मैंने कॉमन दी हुई हैं, जिन्हीं के बेस पर तो हम फाइंड आउट कर पाएंगे, ठीक है। तो ये तो था Country मॉडल जिसमें जिसको मैंने आपको बता दिया। फिर आता है आपका स्टेट मॉडल। स्टेट मॉडल में आपका है name and country short name, जो कि आपका लाइक यूएस हो गया, ठीक है, I N हो गया, ठीक है। इस तरीके से आपके शॉर्ट नेम जाएंगे जो कि आपके Country शॉर्ट नेम होंगे और ये आपका नेम होगा, ठीक है। अब मैं बात करूं सिटी के, सिटी में क्या चल रहा है हमारा, सिटी में आपका नेम और स्टेट नेम, स्टेट नेम के बेस पर ही हम अपनी सिटी को फाइंड आउट कर पाएंगे। तो ये हमारे मॉडल्स हैं जो कि आप स्क्रीन पॉज करके अपनी तरफ क्रिएट भी कर सकते हो, मैं नहीं चाहता था टाइम वेस्ट हो इसमें, ठीक है। तो I hope आप लोग ऑलरेडी जानते होंगे मॉडल्स वगैरह क्रिएट करना। तो अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सबसे पहले अपने मॉडल्स को जो है रिक्वायर कर लूँगा यहाँ पर, जो मैंने कस्टम मॉड्यूल्स जो क्रिएट किए हुए हैं अपने मॉडल्स के, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बाहर जाता हूँ, अपने मॉडल्स के अंदर जाता हूँ और सबसे पहले मैं Country मॉडल ले लेता हूँ यहाँ पर। फिर मेरा आता है यहाँ पर state model, same as is मेरा आएगा फिर सिटी मॉडल, ठीक है। तो मैं इन सभी के लिए वेरिएबल्स भी यहाँ पर बना देता हूँ, ठीक है, कॉन्स्ट Country करके एंड सेम एज इज मैं उसके लिए भी काम करूँगा स्टेट के लिए, तो यहाँ पर ये स्टेट के लिए हो गया। सेम एज इज मैं सिटी के लिए भी वर्क करूँगा तो सिटी, ठीक है। मतलब मेरे तीनों मॉडल्स यहाँ पर यूज़ में आ चुके हैं क्योंकि मेरे को इनकी नीड पड़ने वाली है, ठीक है। अभी यहाँ पर मैं एक मेथड क्रिएट कर रहा हूँ जो कि गेट कंट्रीज करने वाला है, ठीक है। और ये असिंक अवेट का हम यूज़ करेंगे यहाँ पर, और यहाँ पर आपकी रिक्वेस्ट एंड रेस्पॉन्स आएगा और यहाँ से आपका फैटर मेथड क्रिएट हुआ। ट्राई कैच आप हमेशा यूज़ करें जब भी आप एपीआई क्रिएट कर रहे हो। रेस्पॉन्स डॉट स्टेटस का आप यूज़ करेंगे जब भी आपकी कोई एरर जाती है तो आपका स्टेटस रहेगा 400 एंड then आप सेंड करोगे, जो कि आपका एक प्रॉपर मैसेज होना चाहिए यूज़र की तरफ, फ्रंट एंड वालों को जाना चाहिए। लाइक सबसे पहले तो आपका सक्सेस आ गया, सक्सेस लाइक आपने फॉल्स दे दिया क्योंकि आपकी एरर जा रही है। मैसेज में आपने दे दिया एरर डॉट मैसेज करके, ठीक है, ये आपका एरर मैसेज जा चुका है, ठीक है। अभी यहाँ पर सबसे पहले आपको करना है क्या है, सबसे पहले मैंने जैसा कि आपको बताया कंट्रीज हमें फैच करनी है, तो हम क्या करेंगे Country मॉडल का यूज करेंगे, Country डॉट फाइंड, ठीक है।
अब देखिए फ्रंट एंड साइड वालों को तो सारी की सारी कंट्रीज चाहिए होंगी, ये ऐसा तो नहीं है कुछ पर्टिकुलर चाहिए हुआ। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, सारी की सारी कंट्रीज जो है यहाँ से फाइंड करके भेज रहे हैं, ठीक है। मतलब हम फाइंड के अंदर कुछ भी नहीं पास करेंगे, एम्प्टी ऑब्जेक्ट पास करेंगे, तो ये हमें सारा का सारा डेटा दे, दे देगा। और हम यहाँ पर अवेट का यूज़ करेंगे क्योंकि यहाँ पर असिंक अवेट का कॉम्बिनेशन बन रहा है, ठीक है। फिर हमारे पास एक वेरिएबल में स्टोर करा लेते हैं कंट्रीज, जिसमें आपकी सारी की सारी कंट्रीज आ चुकी हैं। और यहाँ से मैं फ्रंट एंड वालों को ये कुछ इस तरीके से रेस्पॉन्स दूंगा, लाइक स्टेटस आपका रहेगा 200, क्योंकि 200 मीन्स ओके है, ठीक है। सक्सेस रहेगा आपका ट्रू, एंड then message में हम डाल देते हैं कंट्रीज, कंट्रीज डेटा, ठीक है, या आप डिटेल्स डाल सकते हो। डेटा में हम क्या करेंगे, जो आपकी कंट्रीज में डेटा आया है, जो कि आपकी सारी कंट्रीज आ चुकी हैं, वो आपने यहाँ पर पास कर दी, ठीक है। अब इस मेथड को गेट कंट्रीज को हमें राउट के अंदर यूज करवाना है, क्योंकि आप पता है कि यहाँ पर हम डायरेक्ट इस तरीके से भी मेथड पास करके अपना काम कर सकते थे, ठीक है। पर मैं एमवीसी पैटर्न फॉलो कर रहा हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे, आप अपने कंट्रोलर को यूज करेंगे, जो आपने कस्टम मॉड्यूल बनाया है कंट्रोलर का, तो हम उसे रिक्वायर करेंगे। तो रिक्वायर किस तरीके से करेंगे, डॉट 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 करके बाहर जाएंगे सबसे पहले, फिर हम जाएंगे कंट्रोलर्स के अंदर, और हमने जो अभी कंट्रोलर क्रिएट किया है वो कंट्रोलर, ठीक है। यहाँ पर हम एक वेरिएबल बना लेते हैं, लाइक सॉरी यहाँ पर मैं बना लेता हूँ डिपेंडेंसी कंट्रोलर, ठीक है। अब डिपेंडेंसी कंट्रोलर का मेरे को ये मेथड कॉल कराना है, तब मेरा ये राउट हिट होता है, ठीक है, गेट कंट्रीज वाला। तो सबसे पहले तो मेरे को ये गेट कंट्रीज जो है इसको मेरे को यहाँ से एक्सपोर्ट करना होगा। अगर मैं इसे एक्सपोर्ट नहीं करूँगा जब तक मैं इसे बाहर कहीं यूज नहीं कर पाऊंगा किसी के अंदर भी, ठीक है। तो module dot exports equal to मैं यहाँ से as an object get countries को कर दूंगा यहाँ से आउट, ठीक है, मतलब इसे कोई भी यूज कर पाओ, ठीक है। फिर मैं यहाँ पर आऊँगा और यहाँ पर मैं डिपेंडेंसी कंट्रोलर के पास जाऊँगा और इस कंट्रोलर से बोलूँगा कि भाई मेरे इस गेट कंट्रीज को दो, जो कि आपको सजेशन में आ चुका है सबसे टॉप पर, वैसे नहीं आता, अब आ चुका है, ठीक है। तो इतना काम करना है आपको, राउटिंग क्रिएट की कंट्रोलर से आपने मेथड कॉल कराया और जो भी आपका कंट्रोलर का मेथड कॉल हुआ उसने मॉडल से डेटा निकाला, फाइंड आउट करके और आपको सेंड कर दिया, ठीक है। अभी ये यूज नहीं होगा जब तक कि हमें इंडेक्स डॉट जे एस के अंदर अपने राउटिंग फाइल को नहीं बताना होगा, ठीक है, मतलब बताना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, ऐप डॉट यूज, लाइक सबसे पहले हम कुछ टेक्स्ट रख देते हैं लाइक स्लैश api करके, जिसके बाद हमारे राउट्स चलें, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, अपनी फाइल को यहाँ पर लेकर के आते हैं, रिक्वायर करते हैं हमने जो कस्टम मॉड्यूल बनाया है अपने राउट का, तो डॉट स्लैश एंड then हम जाएंगे राउट्स के अंदर, फिर आपका डिपेंडेंसी राउट, और मैं यहाँ पर एक वेरिएबल मान लेता हूँ डिपेंडेंसी राउट करके, ठीक है। और यहाँ पर हम पास कर देंगे इसमें डिपेंडेंसी राउट, ठीक है। अब मैं इसे इंडेक्स डॉट जी एस फाइल को कर देता हूँ क्लोज, क्योंकि अब हम इसी के अंदर बाकी राउट्स और क्रिएट करने वाले हैं। और अब हम टेस्ट कर लेते हैं, मेरा node मोन ऑलरेडी स्टार्टेड है, मेरा जो है ये 3000 पर रन हो रहा है पोर्ट, ठीक है। Slash A P I and then slash get countries, ठीक है। तो अब मेरे पास जो है सारी की सारी कंट्रीज आनी चाहिए। तो चेक करते हैं क्या होता है। तो क्या होता है, हाँ आ चुका है कंट्रीज डेटा। और ये आपकी कितनी कंट्रीज हैं, दो सौ पैंतालीस कंट्रीज हैं जो कि आपको यहाँ पर आ, दिखाई दे रही हैं। तो अफगानिस्तान, अमे, अमेरिकन सोमा, ठीक है, मेरा भी उत्तर प्रदेश होगा इसमें, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करना है गाइस, ये तो आपकी होगी गेट कंट्रीज। अब हम एक न्यू api क्रिएट करने जा रहे हैं जो कि बेसिकली होगी गेट States, ठीक है। अब आपको पता है States तो हमें उसके बेस पर लेने हैं, Country के बेस पर, ठीक है। अब आप चाहो तो इसे गेट कर लो चाहे पोस्ट कर लो, मैं चाहूंगा मैं इसे गेट ही करके रखूंगा और मैं यहाँ पर कर लेता हूँ इसको गेट States करके, ठीक है। अब ये क्या कर रहा होगा, ये अपने Country का कुछ शॉर्ट नेम प्रोवाइड करेगा या आप फुल नेम भी ले सकते हो, पर मैं यहाँ पर शॉर्ट नेम लूंगा जब मेरा शॉर्ट नेम है तो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा Country कोड, ठीक है, Country कोड। और यहाँ पर आप क्या करोगे, Country कोड पास करोगे, लाइक यूएस पास किया, ठीक है। तो आप इस तरीके से जो है यहाँ पर अपने कोड को पास करोगे। जो भी फ्रंट एंड साइड वाले होंगे ना, उन्होंने जब ये api ली होगी तो वो यहाँ से जो शॉर्ट नेम है ना, A F, A S, A D, A L, like मेरा यहाँ पर यूएस भी होगा तो यहाँ पर यूएस के पास जाता हूँ, यूनाइटेड स्टेट, तो वो इस नेम को पास करेंगे। आप उनसे देखिए दो तरीके हैं, आप या तो इसको पास करवाओ चाहे आप इसको ये आप पास करवाओ, पर मेरी राय मानो तो आप ये शॉर्ट नेम जो है उसे पास करवाइएगा, ठीक है। तो शॉर्ट नेम आएगा आपका इस api में, ठीक है, वो वहां से सेंड करेंगे। फिर हम क्या करने वाले हैं, ये वाली api हम क्रिएट करने वाले हैं, ठीक है। तो लाइक मैं यहाँ पर किस तरीके से क्रिएट करूंगा, मैं इसी को कॉपी पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ गेट States. आई थिंक हमने गेट States ही बनाई हुई है, ठीक है। अभी यहाँ पर डिपेंडेंसी कंट्रोलर का हम एक मेथड कॉल कराएंगे जिसका नेम होगा गेट States. अभी देखिए ये मेथड क्रिएट नहीं हुआ है, अभी हमें क्रिएट करना है, ठीक है। तो गेट States को हमें क्रिएट करना है अपने डिपेंडेंसी कंट्रोलर के अंदर। तो मैं यहाँ पर आऊंगा और const get states equal to async, और यहाँ पर आपका फैटर मेथड, मेरे को ट्राई कैच बार बार कॉपी करना पड़ेगा तो यहाँ से मैं इसको रख ही लेता हूँ यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने रखा और यहाँ से हम कुछ इस तरीके से रेस्पॉन्स सेंड कराने वाले हैं। यहाँ पर अब हम कंट्रीज सेंड नहीं कराएंगे, स्टेट सेंड कराएंगे, ठीक है। सबसे पहले तो मैं इस मेथड को जो है यहाँ से एक्सपोर्ट कर देता हूँ जिससे कि राउटिंग में यूज हो पाए, ठीक है। अभी यहाँ पर करना क्या है, मेरे पास स्टेट मॉडल है तो मैंने स्टेट मॉडल यूज किया, ठीक है। और यहाँ पर जो है मैं मैसेज डाल देता हूँ States डेटा, ठीक है। और यहाँ पर हम इसका जो नेम है वो रख लेते हैं States, जो भी आपके States होंगे वो हम यहाँ पर डेटा के अंदर पास कर देंगे, ठीक है। अभी क्या होगा, लाइक मैं इसे चेक करूंगा तो ये अभी सेंड करता हूँ, ठीक है। तो क्या बोलता है, बेसिकली एरर वगैरह तो नहीं आई है, या फिर आई थिंक मेरे को लगता है अभी नोडमोन स्टार्ट हो रहा होगा। चलो चेक ही कर लेता हूँ, नोडमोन कहीं एरर तो नहीं दे रहा। आई थिंक प्रॉपर होगा। मैं अगेन सेव करता हूँ यहाँ पर।
हाँ यहाँ पर कहाँ प्रॉब्लम हुई है बेसिकली, सॉरी मेरे को टर्मिनल पर जाना ना, हाँ अभी चेक कर लेते हैं। गेट States नहीं चल रहा, तो क्यों नहीं चल रहा? हाँ यहाँ पर ये बोलता है response dot status, response not defined. Basically हमने यहाँ पर रिक्वेस्ट एंड रेस्पॉन्स नहीं पास किया हुआ है, ठीक है, अभी हमने पास कर दिया है। तो अभी क्या है, अभी ये बेसिकली आपको सारे के सारे States प्रोवाइड कर देगा अगर मैं यहाँ पर कुछ चेक नहीं लगाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो, अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो 221 इसने आपके States दे दिए हैं, ठीक है। हालांकि मेरे को पता है States ज़्यादा थे, पर मैंने यहाँ पर कुछ चुनिंदा ही States अपने डेटाबेस में रखे हुए हैं, हालांकि उसने सारे के सारे रिटर्न कर दिए मेरे को। अभी यहाँ पर मेरे को सारे के सारे रिटर्न नहीं करवाने, मेरे को पर्टिकुलर इसके बेस पर रिटर्न करवाने हैं। यहाँ पर क्या है, अगर यहाँ पर देखो यूएस का तो आ ही रहा है, अगर नीचे जाऊँ तो यहाँ पर देख पा रहे हो जीबी, मतलब जो कि यूनाइटेड किंगडम का है, यूनाइटेड किंगडम जीबी, और बाकी ये जीबी जीबी चल रहा है, और इंडिया के भी हैं यहाँ पर, ये रहा इंडिया, ठीक है। तो हमें यहाँ पर चेक लगाना, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले हम चेक करेंगे अपने डेटाबेस में कि क्या हमारा नेम है, Country शॉर्ट नेम, ठीक है। तो यहाँ पर हम लेंगे Country शॉर्ट नेम, जो कि आपका आ रहा है यहाँ से Country कोड, ठीक है। यहाँ से Country कोड आ रहा है, वो वहाँ से हमारा डेटाबेस में रखा हुआ है Country शॉर्ट नेम, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, request dot body dot country code, ठीक है। इसके बेस पर हम जो है अब जो चुनिंदा States के, सॉरी चुनिंदा कंट्रीज के जो States हैं वो हम यहाँ पर सेंड कराएंगे, ठीक है, मतलब रेस्पॉन्स सेंड करा रहे हैं। तो यहाँ से मैंने सेंड कराया, अब यहाँ पर देख पा रहे हो आपके पास डेटा है पचपन, ठीक है, मतलब कि आपके पास यूएस यूएस के ही डेटा आ रहा है। लाइक मैं यहाँ से इंडिया का करता हूँ, I N code पास करता हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ से क्या है, इंडिया का ही आएगा, ठीक है, जो कि मैंने इतने इंडिया के ये रहे, ठीक है, जो कि दिखाई दे रहे हैं। अब ये तो मैंने बात कर ली गेट States की, सेम एज इट is मैं एक न्यू api क्रिएट करूंगा जो कि होगी गेट सिटीज, ठीक है। अभी यहाँ पर जो इसका राउट रहने वाला है वो रहने वाला है गेट सिटीज, और यहाँ पर जो है आप सेंड कर रहे होंगे, क्या सेंड करोगे, लाइक यहाँ पर अगर मैं सिटीज में जाऊँ तो यहाँ पर मेरे पास स्टेट नेम है, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, स्टेट नेम जो है आप सेंड कर रहे होंगे, फ्रंट एंड साइड वालों से बोल दीजिएगा कि वहां से वो अपना स्टेट नेम प्रोवाइड करें, ठीक है, जो भी स्टेट नेम प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले उन्होंने Country सेलेक्ट की, कंट्रीज में उन्होंने शॉर्ट नेम दिया, ठीक है, जो कि हमने यहाँ से इन्होंने Country कोड में दिया और हमने उसको डेटा दिया। डिपेंडेंसीज बनती जा रही है ना, Country के बेस पर States आया, अब States के बेस पर आपका आएगा सिटीज, ठीक है। तो अब उनके पास जब States चली गई तो अब उनके पास जो है ये नेम आ रहा है, ठीक है। ये जो नेम है वो अब हमारा सिटीज में काम आने वाला है, ठीक है। तो लाइक मैं यहाँ से अगर अपने उत्तर प्रदेश की बात करता हूँ, लाइक उत्तर प्रदेश, ठीक है, तो ये रहा, ठीक है। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, इसको बोलूँगा फ्रंट एंड वालों को कि आप मेरे को स्टेट नेम दो, ठीक है। तो यहाँ से ये क्या कर रहे हैं, मेरे को स्टेट नेम प्रोवाइड कर रहे हैं लाइक उत्तर प्रदेश, ठीक है। उसके बेस पर मैं उनको सिटीज़ फाइंड आउट करके दूंगा, ठीक है। तो अब मैं यहीं पर आ जाता हूँ, एक और मैं सेम एज इसको कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, जिसमें मैं रखूँगा इसका जो राउट है वो गेट सिटीज़, ठीक है। और यहाँ पर अभी मैंने मेथड कॉल नहीं बनाया नहीं है डिपेंडेंसी कंट्रोलर के अंदर, अभी मैं क्रिएट कर लूँगा लाइक इस तरीके से। ये अभी मेथड क्रिएट नहीं हुआ है, अभी मेरे को क्रिएट करना होता है जा करके, ठीक है। तो यहाँ पर आया मैं डिपेंडेंसी कंट्रोलर के अंदर, मैं सेम इसी को गेट States को कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पर रख लेता हूँ और जो इसका नेम है गेट सिटीज़, उसको हम यहाँ पर मेथड का नेम चेंज कर देते हैं, ठीक है। और इसको मैं यहाँ से एक्सपोर्ट भी कर देता हूँ जिससे कि मैं राउटिंग में यूज़ कर पाऊँ। अब यहाँ से क्या करना है, मेरे को सिटी निकालनी है, ठीक है। अब यहाँ से सिटी डॉट फाइंड, अब यहाँ से अगर मैं कुछ पास नहीं करता हूँ तो अभी क्या करेगा, लाइक यहाँ से मैं सिटीज़ दे देता हूँ इस वेरिएबल का नेम, और यहाँ पर डेटा में मैं सिटीज़ पास कर दूंगा और यहाँ पर मैं मैसेज में डाल दूंगा सिटीज़ डेटा, ठीक है। तो अभी क्या है बेसिकली अगर मैं यहाँ पर चेक करूँ गेट सिटीज़ करता हूँ तो मेरे को ये सारी की सारी सिटीज़ निकाल करके दे देगा जो कि 2581 हैं। और यहाँ पर अब मेरे को कुछ चुनिंदा ही सिटीज़ लेनी है जो कि मेरे इस स्टेट के अंदर एग्जिस्ट करती हैं। तो लाइक मैं यहाँ से कैसे गेट करूँगा, तो यहाँ पर अगर मैं डेटाबेस या मॉडल में अपना देखूँ तो यहाँ पर मेरे को सिटीज़, हाँ स्टेट नेम है, यहाँ पर स्टेट नेम की की है जिसमें मेरी रिक्वेस्ट और बॉडी आ रही है। ध्यान रखिए यहाँ पर जो नेम प्रोवाइड कर रहा हूँ ना, ये मैं डेटाबेस से क्यों चेक कर रहा हूँ, ये बेसिकली सेम एज इज मेरे मॉडल में है। तो आप मॉडल से देखिएगा कहीं आप दोनों में नेम चेंज ना कर दी हूँ, ठीक है। डेटाबेस में कुछ और है, आपके मॉडल में कुछ और है। तो मॉडल में जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड करें, ना कि डेटाबेस से उठा करके लाएं, ठीक है। तो यहाँ पर रिक्वेस्ट डॉट बॉडी और यहाँ पर जो फ्रंट एंड वालों ने स्टेट नेम प्रोवाइड किया होगा वो हम स्टेट नेम यहाँ से देंगे। अब उसके बेस पर जो है हमें सिटीज़ मिल जाएंगी, ठीक है। तो अभी तो 2581 आ रही थी, अब कुछ सिटीज़ होंगी जो कि उत्तर प्रदेश के अंदर हैं, जो कि कितनी है बेसिकली 688 सिटीज़ हैं जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। अच्छा, मेरा बेसिकली मथुरा भी होगा इसके अंदर, चेक कर लेता हूँ। तो ये रहा बेसिकली मथुरा जहाँ पर मैं रहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा भी मथुरा है, आपका भी होगा, ठीक है। आप इस तरीके से चेक कर सकते हो। ये थी एपीआईज, आप इन्हें गेट पोस्ट जो भी आप करना चाहते हो वो आप क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। बस आपको कुछ नहीं करना था, यहाँ पर जो मैंने गेट यूज़ किया हुआ है यहाँ पर आप पोस्ट यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो ये तीन हमने एपीआईज क्रिएट किए हैं जो कि डिपेंडेंसीज के लिए थी। बस फ्रंट एंड वालों को करना है क्या है, यहाँ से कंट्रीज का यहाँ से शॉर्ट नेम लेंगे, वो स्टेट में पास करेंगे, जब उन्हें उसके बेस पर क्या मिलेगा, स्टेट मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर सिटीज मिलेंगी। अभी यहाँ पर एक बात और मैं बता देता हूँ, लाइक मान के चलिए कि किसी बंदे ने यहाँ पर जो है Country कोड नहीं डाला तो उस केस में क्या करोगे आप, एम्प्टी भी कर सकते हो, ठीक है। लाइक यहाँ पर आओगे और यहाँ पर चेक करोगे, ठीक है। मैं आपको बता रहा हूँ चेक करना कि यहाँ से आप क्या करोगे, मान के चलिए कि, किसी ने Country नहीं डाला, ठीक है। अब मान के चलिए मैं Country नहीं डालता हूँ तो यहाँ पर क्या हुआ, एम्प्टी आ रहा है, ठीक है। आप उसे चाहो तो एम्प्टी आ रहा है, चलो कोई बात नहीं है, प्रॉपर है। पर अगर आप अपना कस्टम मैसेज सेंड करना चाहते हो तो आप अपने तरीके से मैसेज सेंड कर सकते हो। यहाँ पर सक्सेस फॉल्स भी दे सकते हो। वो आप कैसे दोगे, लाइक यहाँ पर आप लिखोगे इफ और यहाँ पर आप चेक लगा दो request dot body dot and then आपका ये जो है country code not equal equal sorry equal equal है अनडिफाइंड के, ठीक है। तो यहाँ पर अनडिफाइंड के है, तो यहाँ पर उस केस में आप क्या करोगे, यहाँ से इसको उठाओ और यहाँ से इसको डाल दो, ठीक है। और यहाँ से अपना मैसेज डाल दो कस्टम, यहाँ से सिंपल एम्प्टी एरे पास कर दो, ठीक है। और यहाँ पर जो होगा आपका मैसेज जाएगा लाइक डेटा नॉट फाउंड, ठीक है। और यहाँ पर आप फॉल्स दे सकते हो कि भाई आपने यहाँ पर डेटा को एम्प्टी, मतलब इस Country कोड या तो एम्प्टी आ रहा है या आपका अनडिफाइंड आ रहा है, ठीक है, उस केस में, ठीक है। एल्स में आप क्या करोगे, ये वाला जो पार्ट है नीचे का वो डाल दो आप, ठीक है, यहाँ से उठाओ और ये आप डाल दो यहाँ पर, तो ये मैंने डाल दिया यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर एक चेक भी लगा सकते हो कि आपका और करके कि अगर इक्वल इक्वल अनडिफाइंड है या आपका किसी ने Country कोड एक यहाँ पर एम्प्टी भेजा तो उसका भी चेक लगा सकते हो आप, ठीक है। तो ये दो चेक आप लगा सकते हो, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर इनको टेस्ट करने वाला हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ से इसको सेंड किया, यहाँ पर देख सकते हो डेटा नॉट फाउंड बोल रहा है, मतलब प्रॉपर है। अगर यहाँ से वो कुछ सेंड करता तब तो उसे मिलता, लाइक मैं इसे सेंड ही नहीं करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अभी भी बोला डेटा नॉट फाउंड, ठीक है। तो ये चेक आप इसके अंदर भी लगा सकते हो, सिटीज़ के अंदर मैंने आपको बता दिया, बस इस तरीके से चेक लगा सकते हो आप, ठीक है। तो मिलते हैं हम गाइज नेक्स्ट लेक्चर्स में, सो थैंक यू, मिलते हैं।